दोस्तों, इस वीडियो के अंदर SAIL यानी कि steel authority of India limited सहित आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है सिंड्रेला होटल्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 42 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट है वो थर्टीन्थ ऑफ सितंबर की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि थर्टीन्थ ऑफ सितंबर की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है डी नोरा लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 1588 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का। इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ सितंबर की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेल्थ ऑफ सितंबर की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है S N L bearings limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 329 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है सिक्स पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का और इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट है वो फर्स्ट ऑफ सितंबर की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फर्स्ट ऑफ सितंबर की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है यूनो मिंडा लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 612 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है पंचशील ऑर्गेनिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 170 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.80 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट है वो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त की होने वाली है एंड वहीं जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है डायनामिक इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 60 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का और इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है वीर हेल्थ केयर। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 40 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका जो एक स्टॉक है वो दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। या फिर आप ये भी कह सकते हो आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स हैं वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस stock bonus को भी देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे ही एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस होगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है SAIL यानी कि steel authority of India limited. Company का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली 84.91 रुपीस के ऊपर में चल रहा है और इस कंपनी की तरफ से कोई अनाउंसमेंट तो नहीं आया है, बट एक काफी बड़ी अपडेट है जो मैंने सोचा आप लोगों के साथ में शेयर कर दूं। बेसिकली आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज जो कि काफी जानी मानी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है और काफी बड़ी ब्रोकरेज फर्म है, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने जो है सेल के स्टॉक्स के ऊपर में एक बाइंग रिकमेंडेशन दिया है और साथ ही साथ में जो टारगेट प्राइस सेट करा है वो हंड्रेड रुपीज का किया है। अब सेल एक गवर्नमेंट बैक्ड कंपनी है एंड साथ ही साथ में काफी स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स रखती है और करंट स्टॉक प्राइस आप देख सकते हो 85 के आसपास में ट्रेड हो रहा है, तो यहां से हंड्रेड रुपीज तक का एक काफी अच्छा खासा टारगेट इस स्टॉक के ऊपर में बन रहा है। एंड आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज जो कि काफी बड़ा ब्रोकरेज हाउस है, इन्होंने इतना बड़ा टारगेट दिया है तो कहीं ना कहीं आपको इस स्टॉक के अराउंड एक काफी अच्छी खासी या पॉजिटिविटी देखने को मिल सकती है। तो जरूर से SAIL इंडिया के स्टॉक्स को जो है अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही, यही आठ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.